हेलो फ्रेंड्स, मैं अंजना मित्तल आज आपके लिए हम जो गले से sweater शुरू करते हैं, बेबी sweater, उसका नेक कैसे स्टार्ट करेंगे, कैसे बनाएँगे, ये मैं आज आपको बताने वाली हूँ। ये देखिए, चाहे हमारा नीचे का बॉर्डर हो, ये जो हम बेबी sweater बनाते हैं, कोई जैकेट या कार्डिगन, चाहे उसमें ये नीचे का बॉर्डर बनाना हो या हमें ऊपर नेक से शुरू करना हो, तो हमें ये देखो इसमें कितनी सुंदर कटवर्क आया है, ये कटिंग आई है। अगर हम इसको सिंपल बॉर्डर बनाते हैं तब ये हमारा ऐसे बनेगा। और इसके ऊपर अब हम अपना कुछ भी जैकेट है, sweater है, बेबी sweater है, लेडीज कार्डिगन है, लेडी कुछ भी इसमें हम बना सकते हैं। और अगर हम इसको जैसे गले से शुरू होने वाला sweater बनाना चाहते हैं तो ये मैं वही बना रही हूँ। तो इसको हम ऐसे ऊपर, ये हमारा नेक तैयार हो गया। तो ये नेक देखिए कितना सुंदर लगता है और ये दोनों तरफ से एकदम से आपको सीधे जैसा लगेगा। ये यहाँ से डबल जैसा बना है और इसमें कहीं भी कोई ज्वाइंट नहीं आया है। ये देखो, ये बहुत प्यारा और बहुत इजी पैटर्न है। चलिए ये नेक हमारा कैसे बनेगा, ये वाला बॉर्डर कैसे बनता है, ये हम अपना स्टार्ट करते हैं। ये देखिए, उसके लिए ये हमारा मेन कलर है जिसका मुझे बेबी sweater बनाना है। और ये हमारी एक एक्स्ट्रा धागा लेंगे हम, कोई भी जो आपके पास वेस्ट धागा हो आप वो धागा ले सकते हैं। यहाँ हम इन दोनों को ज्वाइंट करेंगे, हम ऐसे इसको ज्वाइंट कर लेंगे और अब हम इसके फंदे बनाएँगे। हमें ध्यान रखना है फंदे बनाते समय, ये देखो ये वाला पार्ट हमारा ऐसे और ये ऐसे, मीन्स ये हमारा यहाँ आना चाहिए, ये यानी कि हमारा जो है वो फंदा इस धागे का बनना चाहिए जिस फंदे, जिस कलर का हम sweater बनाना चाहते हैं। ये देखो ऐसे मैं थोड़े से फंदे डाल रही हूँ ऐसे। ये देखिए, ये हमारा नीचे का पोर्शन इस धागे का आना चाहिए जो हमारा एक्स्ट्रा धागा है, और जो हमारा मेन धागा है जिसका हम sweater बनाएँगे वो हमारा धागा ऊपर आना चाहिए। मैं आपको ज़्यादा नहीं, केवल पंद्रह फंदों में डिज़ाइन बनाकर दिखाती हूँ।
ये देखिए हमने फंदे डाल लिए हैं। अब हम इसमें ये वाला धागा छोड़ देते हैं जो हमारा एक्स्ट्रा है और जो मेन धागा है उससे हम इसमें सीधी सिलाई बना लेते हैं। ऐसे पूरी सिलाई में ये सिंपल बना लेती हूँ। ये देखिए हमारी सिलाई कंप्लीट हो गई है। अब हम उल्टी सिलाई पर आ गए हैं और ये सिलाई भी हम एकदम से सिंपल उल्टी बना लेते हैं ऐसे। ये हमारी उल्टी सिलाई भी हो गई है। ये देखिए हमने उल्टी सिलाई भी बना ली है। अब हम फिर से एक सीधी सिलाई बना लेते हैं। हम फिर से एक सीधी सिलाई बनाएँगे ऐसे। ये देखिए हमें इसमें पांच सिलाई बनानी है। अब हम ये उल्टी सिलाई बना लेते हैं। ये देखिए उल्टी सिलाई हो गई है। अब एक सीधी सिलाई बनाएंगे। ये हमारी पांचवी सिलाई है। ये देखिए ऐसे हमारी ये पांच सिलाई कंप्लीट हो गई है। अब हम उल्टी सिलाई पर आए हैं। हमें पांच या सात बनानी है और उल्टी सिलाई पर ही डिज़ाइन शुरू करना है। ये अब हम ये अपना ये वाला कटवर्क बनाएंगे। ये जो हमने इसमें कटवर्क बनाया है, अब हम ये वाला स्टार्ट करते हैं। तो उसके लिए देखिए पहले हम एक फंदा सिंपल बुनेंगे। अब हम धागा पीछे ले जाएंगे और यहाँ पर ऐसे दो का एक बनाएंगे। फिर धागा पीछे ले जाएंगे और यहाँ दो का एक बनाएंगे। फिर धागा पीछे ले जाएंगे और यहाँ पर दो का एक बनाएंगे जाली बनाते हुए। फिर धागा पीछे ले जाएंगे। ये हमें उल्टा बुनना है और जाली बनाते हुए दो का, सॉरी गलत हो गया, यहाँ दो का एक बनाना है। फिर धागा पीछे ले जाएंगे और यहाँ हम दो का एक बनाएंगे। इसको हमें ज़्यादा टाइट नहीं बनाना है। ये देखो ऐसे ये सिलाई हमारी कंप्लीट हो गई है। अब हम सीधी सिलाई पर आ गए हैं और ये वाली हम ऐसे सिंपल सीधी सिलाई ऐसे सिंपल बनाएंगे। ये देखिए ये हमारा ऐसे जाली डल गई है। अब हम इसमें ऐसे ही पांच सिलाई बना लेते हैं। एक सिलाई हमारी हो गई है। अब हम दूसरी सिलाई बनाएंगे। दो सिलाई हो गई है। अब हम अपनी तीसरी सिलाई बनाएंगे सीधी।
ये हमारी तीन सिलाई हो गई है। अब हम अपनी चौथी उल्टी सिलाई बनाएँगे और अब ये हमारी पांचवी सीधी सिलाई होगी। ये देखिए, ये हमने अपनी पाँच सिलाई जितनी नीचे की है उतनी ही हमें ऊपर बनानी है। अब हम अब हम अपना जो ये हमारा एक्स्ट्रा थ्रेड था जिससे हमने फंदे डाले थे, उस धागे को हम ध्यान देंगे, फंदे हमें ज़्यादा टाइट नहीं डालने थे। तो ये देखो, ये हमें धागा नज़र आ रहा है अपना। इस धागे को हम ऐसे इधर से लेंगे, जहाँ जहाँ हमें धागा नज़र आएगा, ये देखो ऐसे। ये देखिए जो जो हमें नज़र आ रहा है, ये हमें यहाँ नज़र आ रहा है, तो हम इसको ऐसे धागे को निकालते जाएँगे। ये ऐसे, ये आपको कोई दिक्कत नहीं होएगी। अब बहुत ईज़िली जो बिगिनर्स हैं वो भी ये धागा बड़े ईज़िली देखो ऐसे निकालते जाएँगे। ये रहा, आराम आराम से करेंगे। और अब हम ये सारे निकाल लेते हैं। ये देखिए ऐसे ये हमारे ये फंदा भी ऐसे निकल गया। ये देखो अब हमारे ये फिफ्टीन फंदे हो गए हैं और अब हम इन्हें फिफ्टीन फंदों को इस सिलाई में डाल लेते हैं। ये हमें क्लियर फंदे नज़र आ जाएँगे। ये बहुत ईज़िली हम इसको डाल सकते हैं। ये बॉर्डर चाहे आप स्लीव्स का बनाएँ, चाहे नीचे का बनाएँ, चाहे गले का बनाएँ, कहीं भी आप ये बॉर्डर बना सकते हैं। गले का बॉर्डर तब बनेगा जब हम ये sweater गले से शुरू करने वाला बनाएँगे। अब ये जो हमारा एक्स्ट्रा थ्रेड है इसको हम निकाल सकते हैं और इसको हम ऐसे ऐसे, ये देखो ये हमारा कटवर्क बन गया है। इसको हम ऐसे डबल करेंगे और ये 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 वाला धागा लेंगे और यहाँ से हम अपना ये वाला, अब हम इसको ऐसे एक फंदा ये लेंगे और एक फंदा ये लेंगे और ऐसे इसको उल्टा बुनेंगे, सॉरी सीधा बुनेंगे। चाहे सीधा और चाहे उल्टा, सारी एक जैसी सिलाई बनानी है। मैं सारी सिलाई सीधी बना रही हूँ ऐसे। ये अब हम एक फंदा इस सिलाई में से लेंगे और एक इसमें से। अब हम एक, एक इसमें से लेंगे और एक इसमें से, एक इसमें से और एक इसमें से। ऐसे हम ये सारे फंदे इस सिलाई में बुन लेते हैं।
ये देखिए, अब हमने ये एक सीधी सिलाई बनाई थी, अब हम ये सारी सीधी सिलाई बनाएँगे। ये देखो, ये मैंने ये वाली सिलाई बनाई है और इधर से हमारा बॉर्डर सीधा रहेगा। अब हम ये सारी सिलाई सीधी बनाएँगे। अब हम इसमें छह सिलाई सीधी बना लेते हैं। ये देखिए, इस तरह से अब हम ये छह सिलाई बनाएँगे और ये हमारा बॉर्डर कंप्लीट हो गया है। आप चाहें तो यहाँ पर मैंने पाँच पाँच सिलाई की है, आप चाहें तो यहाँ पर तीन तीन सिलाई भी बना सकते हैं। ये देखो कितना प्यारा बॉर्डर बना है और इसमें हमारा कोई भी उल्टा या सीधा नहीं दिखाई देता है। एकदम रेडीमेड लुक में आता है और साथ में ये कटवर्क आ जाता है, तो ये बहुत प्यारा लगता है। इस तरह से आप ये वाला बॉर्डर बहुत ईजिली बना सकते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ उसे लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। अगर आपको कोई क्वेरीज होती है तो उसके कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करके मुझे वो पूछ सकते हैं। ये देखो, thank you and have a nice day.